कुछ दिन पहले सावन अमावस्या के दिन हमन हरेली मनाए हन, फिर ओकर पाँच दिन बाद यानी सावन शुक्ल पंचमी के दिन नागपंचमी मनाए। नागपंचमी मनाए के ठीक दस दिन बाद अब सावन पूर्णिमा के दिन रक्षाबंधन मनाबो। ओकर एक दिन बाद यानी भादो कृष्ण पक्ष प्रथमा के दिन भोजली ठंडा करबो। तेकर पाँच दिन बाद यानी भादो कृष्ण षष्ठी के दिन कमरछठ मनाबो और ओकर दो दिन बाद जन्माष्टमी। फिर सात दिन बाद भादो के अमावस आ जही, सब कोई पोरा मनाबो, तहाँ तीजा, तहाँ गणेश चतुर्थी, ऐसे करके हमर छत्तीसगढ़ के तिहार मन आगे बढ़त जाथे। और यही सब तिहार मन सवाल में जब आथे प्रीलिम्स के तो हमन गलती कर डारथन, काबर कि हमन ओला याद करथन। छत्तीसगढ़ ला सीखना पड़ही, एला याद करे ले नहीं चले। बार बार कथों छत्तीसगढ़ में हवा तो छत्तीसगढ़ ला सीखा, छत्तीसगढ़ ला रटे से अच्छा यही फ़ायदा की चीज़ है। नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आज के इस करंट अफेयर के सेशन में। ठीक है, आज हम पढ़ने वाले हैं सबसे पहले सेंट मार्टिन द्वीप के बारे में। ठीक, सेंट मार्टिन द्वीप सबसे पहले कहाँ पे स्थित है? तो बंगाल की खाड़ी में स्थित है। और इसको हम इसलिए पढ़ रहे हैं क्योंकि इसके बारे में शेख हसीना जी ने एक वक्तव्य कहा है कि अगर मैं सेंट मार्टिन द्वीप को अमेरिका को दे देती तो शायद मेरा सरकार, मेरी सरकार बनी रहती, ऐसा उन्होंने कहा। इसका कारण क्या है और क्या मुद्दा है, इसको अभी समझने की कोशिश करेंगे। बंगाल की खाड़ी में सेंट मार्टिन द्वीप लगभग तीन वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैला हुआ है। यानी ठीक ठीक अगर बात करें तो गांधी चौक के आसपास स्टूडेंट जितने एरिया पे रहते हैं उससे भी छोटा है यह सेंट मार्टिन द्वीप। लेकिन ये किसी के सरकार को गिराने का बात कर दिया, क्यों ऐसा हुआ देखते हैं। हुआ क्या था कि शेख हसीना की नेतृत्व वाली सरकार ने पतन के साथ ही चर्चा का विषय यह सेंट मार्टिन द्वीप बन गया है, क्योंकि हसीना ने संकेत दिया कि यदि उन्होंने सेंट मार्टिन को अमेरिका को दे दिया होता तो वह सत्ता में बनी रहती। अब अमेरिका की इस पर क्यों नज़र है और किसकी किसकी नज़र है, तो म्यांमार भी इसको अपना दावा करता है। समुद्री कानून के अकॉर्डिंग जो सेंट मार्टिन द्वीप है वो बांग्लादेश के क्षेत्र में आता है। अगले मैप, अगले स्लाइड में हम इसको मैप के माध्यम से समझेंगे। तो बांग्लादेश के क्षेत्र में आता है, लेकिन बार-बार इस पर म्यांमार अपना दावा ठोकते रहता है। ठीक है, बाद में म्यांमार में जब शासन स्थापित हुआ था तो उन्होंने मान लिया था कि यह बांग्लादेश का क्षेत्र है। विरोध हुआ था 2018 में, उसके बाद वो मान लिए थे कि सेंट मार्टिन द्वीप जो है बांग्लादेश का है। फिर वहाँ पे तख्ता पलट हुआ, आप सभी को पता होगा भी म्यांमार में सैन्य सरकार है।
और यह जो सैन्य सरकार है ये वापस सेंट मार्टिन द्वीप को अपने क्षेत्र में होने का दावा करती है म्यांमार की सरकार, लेकिन विश्व ये मानता है कि वह अभी किसके पास है, बांग्लादेश के पास है। अब यह सेंट मार्टिन द्वीप जो है, जो जहाज़ों पर, अ, उस वहाँ पे आसपास जो बांग्लादेशी जहाज़ जाते हैं तो उस पर म्यांमार गोलाबारी करता है, वो उसके पास में ही है, म्यांमार भी सेंट मार्टिन द्वीप के पास में ही है। अब यहाँ पे आप सेंट मार्टिन द्वीप देख पा रहे होंगे, ये वाला क्षेत्र बांग्लादेश का है और ये क्षेत्र म्यांमार का है, इसीलिए यहाँ पे वे अभी भी गोलाबारी करते रहते हैं। ठीक है, खाड़ी में कहाँ स्थित है द्वीप, इसको अगले में मैप के माध्यम से हम समझेंगे। इसका नाम नारिकेल जंजीरा भी है क्योंकि यहाँ पे नारियल बहुत बहुतायत मात्रा में मिलते हैं। ये एक, अ, विदेशी पॉलिटिक्स को पढ़-, समझने का एक तरीका है, हमारे, अ, फॉरेन पॉलिटिक्स हमको समझना चाहिए उसके लिए है। लेकिन आपके लिए जो इम्पोर्टेंट ये है हो जाता है कि सेंट मार्टिन द्वीप कहाँ पे स्थित है, तो बंगाल की खाड़ी में स्थित है। कौन-कौन इस पे दावा करने की कोशिश कर रहे हैं, तो म्यांमार <coughs> और बांग्लादेश, और बांग्लादेश में स्थित है, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसका एक और नाम नारिकेल जंजीरा है क्योंकि यहाँ पे नारियल बहुतायत मात्रा में प्राप्त होता है। ये बांग्लादेश का एकमात्र मूंगा द्वीप है। भारत के कौन-कौन से मूंगा द्वीप हैं या फिर शैवाल वाले द्वीप हैं, ये आपको पता रहना चाहिए। ठीक है, कमेंट में बताइएगा। इसके बाद क्या है जुड़ा हुआ विवाद। अच्छा, इसके साथ एक और इम्पोर्टेंट हो जाता है कि मूंगा चट्टान किसको कहते हैं, इसके क्या फ़ायदे हैं और ये किन क्षेत्रों में पाया जाता है, इसको आपको पढ़ना चाहिए क्योंकि बिहेवियरल साइंस वाले सेक्शन में, जैव विविधता वाले सेक्शन में ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है पेपर नंबर 4 पार्ट 3 के लिए। ठीक, आगे देखते हैं। देखिए, बंगाल की खाड़ी के उत्तर पूर्वी भाग में एक छोटा सा द्वीप है जिसका क्षेत्रफल लगभग केवल 3 वर्ग किलोमीटर है। यहाँ पे ये बंगाल की खाड़ी के उत्तर पूर्व में, ठीक है, तो ये जो पोर्शन दिख रहा है आपको यही है सेंट मार्टिन द्वीप। यहाँ पे St Martin Island आपको <coughs> नाम से दिख रहा होगा। अब इसको क्या है कि यह हजारों साल पहले यह द्वीप टेकनाफ प्रायद्वीप का विस्तार के रूप में हुआ करता था, लेकिन बाद में इस प्रायद्वीप का कुछ हिस्सा जलमग्न हो गया। इस प्रकार उक्त प्रायद्वीप का सबसे दक्षिणी भाग एक द्वीप बन गया और बांग्लादेश की मुख्य भूमि से अलग हो गया। इस द्वीप पर सबसे पहले अरब व्यापारियों ने, अरब व्यापारियों ने बसना शुरू किया और इसका नाम जजीरा रखा। नारिकेल जंजीरा यहीं से नाम निकला है। फिर इसके बाद ब्रिटिश कब्जे के दौरान इस द्वीप का नाम चटगांव के तत्कालीन कमिश्नर मार्टिन के नाम पर सेंट मार्टिन रख दिया गया। अच्छा, इस द्वीप में नारियल बहुत अधिक है इसलिए इसका नाम नारिकेल जंजीरा ही है। अच्छा, बांग्लादेश का ये एकमात्र मूंगा द्वीप है। ठीक है, तो ये था सेंट मार्टिन द्वीप के बारे में। इसके अगले फोटो में आप देख पा रहे होंगे हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी। कुछ कृषि वैज्ञानिकों से और किसानों से बात कर रहे हैं, जिसके इम्पॉर्टेंट यह है कि इसमें जलवायु अनुकूल फसलों की 109 किस्मों को जारी करने वाली बात चल रही है। तो अब जलवायु अनुकूल खेती या फिर टिकाऊ खेती या जैविक खेती के बारे में आपको पढ़ लेना चाहिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक बन जाता है। छत्तीसगढ़ में कितने जैविक ज़िले हैं इसको आपको पढ़ना चाहिए, उन ज़िलों के नाम आपको आज के आज याद कर लेने चाहिए। खैर, आपको ये बता दें कि जैविक खेती किसको कहते हैं, तो ऐसी खेती की प्रणाली जिसमें रासायनिक उर्वरक, कीटनाशक और अन्य कृत्रिम रसायनों का प्रयोग नहीं किया जाता, जैविक खाद का उपयोग <coughs> करते हैं, इसको जैविक खेती कहते हैं। इसके बाद है टिकाऊ खेती, तो ऐसी खेती जिसमें प्राकृतिक संसाधनों का प्रयोग किया जाता है, <coughs> माफ़ करिएगा, प्राकृतिक संसाधनों का सम्मान किया जाता है और पर्यावरण संतुलन को बिगाड़ने से बचाने के लिए प्रदूषकों का उपयोग नहीं किया जाता। ठीक है, तो इसको क्या कहते हैं फिर, टिकाऊ खेती कहते हैं। इसे संधारणीय या फिर सतत खेती भी कहा जाता है। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। टिकाऊ खेती ऐसी कृषि जिसमें प्राकृतिक संसाधनों का सम्मान किया जाता है और पर्यावरण संतुलन को बिगाड़ने से बचाने के लिए प्रदूषकों का प्रयोग नहीं किया जाता, इसको टिकाऊ कृषि कहते हैं। यानी टिकाऊ खेती में पर्यावरण के जितनी भी अवयव हैं, जैसे मिट्टी हो गया, जल हो गया, इन सबको प्रदूषित किए बिना, यानी इनमें रासायनिक सामग्रियों को विलय किए बिना हम अच्छे से कृषि करने की कोशिश करते हैं, इसको शुद्ध कृषि भी कह सकते हैं। फ्यूचर के लिए है सतत कृषि भी कहा जाता है और टिकाऊ कृषि भी कहा जाता है, संधारणीय कृषि भी इसको कहते हैं। इसके बारे में डिटेल में और आपको पढ़ना चाहिए। आगे बढ़ते हैं। कुसमुंडा खदान में कुछ दिनों पहले एक हादसा हुआ था कि वहाँ पे जब बारिश हुई थी तो मिट्टी का मलबा जो था उसके अंदर एक बोलेरो दब गया था, इसके कारण उस जगह पर अब खुदाई बंद हो गया है। खैर, ये जब आप न्यूज़ को देखते हैं तो इसके बाद आपको जो स्टैटिक पोर्शन में है वो पढ़ना चाहिए कि किन किन जगहों पर कोयले के क्षेत्र छत्तीसगढ़ में स्थित हैं, जिनका विवरण हम आपको दिखा रहे हैं। कोयला का क्षेत्र छत्तीसगढ़ में सबसे पहले कोयला उत्पादन के क्षेत्र में दूसरे स्थान पर आता है हमारा छत्तीसगढ़। अब कोयला क्षेत्र मुख्यतः आपको पता होगा गोंडवाना क्षेत्र में कोयला प्राप्त होता है, यानी बिलासपुर संभाग के ऊपर के क्षेत्र में कोरबा, रायगढ़, सरगुजा, कोरिया, सूरजपुर, बलरामपुर, इन सब क्षेत्रों में हमें कोयला देखने को मिलता है छत्तीसगढ़ में। इसमें कोरिया में चरचा, झिरमिली, सिंदूरगढ़, सोनहत है। इसके बाद मनेन्द्रगढ़ में चिरमिरी, झगराखंड, सोहागपुर, कुरासिया की पहाड़ी, हसदेव अरण्य के कुछ भाग हैं। सूरजपुर में रामकोला, विश्रामपुर है। बलरामपुर में तातापानी, तारा, शंकरगढ़, उलिया है। इसके बाद सरगुजा में लखनपुर, सोढ़िया, गोठान, बिरजूपाली, सेडू और पांच बहनी है। कोरबा में मुकुंद घाट देखेंगे, दीपका देखेंगे, गेवरा, कुसमुंडा, मानिकपुर, कोरबा, चैनपुर, हसदेव अरण्य इत्यादि क्षेत्र स्थित हैं। रायगढ़ में धर्मजयगढ़, घरघोड़ा, मांडघाटी, छाल, खरसिया, तमनार, बरौद, जामपाली, गारेपालमा, कुडुमकेला, चिम-, चिमटापानी, तिलईपाली, मांड क्षेत्र, डोमनारा, बगादिया और बोरीवल क्षेत्र में स्थित है। ये सारे कोयले के क्षेत्र हैं छत्तीसगढ़ में जो कि स्थित हैं। इसके बाद कोयले का उत्पादन छत्तीसगढ़ में कितना होता है और किन किन जिलों में होता है, इसके अलावा अन्य खनिजों को आपको पढ़ लेना चाहिए। इसी प्रकार से पढ़ाई की जाती है सीक्वेंस में, ठीक है। कोई करंट अफेयर देखे, उस करंट अफेयर का फैक्ट नोट किए, फिर तुरंत उसके बारे में स्टैटिक पोर्शन क्या आ रहा है उसको निकालिए और उसके बाद पढ़ लिया जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। देखिए ये है एक, अ, विनीता पटेल है रायगढ़ की, इन्होंने सी एस यू टी फोर्टे में अपना स्टार्टअप आरूप को फंड दिया है और टाटा सोशल, सोशल इंटरप्राइजेस ने इसकी सराहना की है। इन्होंने वॉशेबल सैनिटरी पैड का निर्माण किया है और उसको एक बिजनेस का फॉर्म दे रही हैं। ऐसे ही युवाओं की ज़रूरत है, स्टार्टअप, इन्हीं युवाओं के स्टार्टअप को गवर्नमेंट सपोर्ट कर रहा है, जिसके लिए गवर्नमेंट ने उद्यम क्रांति योजना बनाया है। छत्तीसगढ़ के युवाओं को स्वरोजगार स्थापित करने के लिए सब्सिडी युक्त तथा ब्याज मुक्त ऋण की सहायता प्रदान की जाएगी। संपूर्ण ऋण का 50% सब्सिडी के रूप में मिलेगा, यानी युवा को जितना भी लोन <coughs> वो लेगा उसका केवल 50% उसको वापस करना है, बाकी 50% उसको सब्सिडी के रूप में मिल जाएगा। इसमें छत्तीसगढ़ के समस्त युवा लाभार्थी हैं। यह एक इम्पॉर्टेंट न्यूज़ है जिसको आपको सिर्फ इस फैक्ट के नाम से याद करना है। विनीता पटेल, और इन्होंने एक वॉशेबल सैनिटरी पैड बनाया है जो कि 70 रुपये में है और, अ, काफ़ी सस्ता भी है। एक ये आपका फैक्ट हो गया। इसके बाद उद्यम क्रांति योजना को जब आप पढ़ते हैं तो आपका दूसरा फैक्ट हो जाता है, एज वेल एज योजनाओं को अगर आपको मेंस में <coughs> लिखना है तो उसके लिए भी ये तैयारी हो जाती है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं छत्तीसगढ़ के लक्ष्मीबाई राधाबाई के बारे में। राधाबाई के बारे में इससे पहले प्रीलिम्स में क्वेश्चन आ चुका है कि ये कब गिरफ्तार हुई थी। अब इस तरह का न्यूज़ जो कि पत्रिका, अ, न्यूज़पेपर के पहट पेज में दिया होता है, जिसमें छत्तीसगढ़ी भाषा में एक प्रकाशित होता है एक पेज एक दिन, उसमें आपको देखना चाहिए, छत्तीसगढ़ी में लिखा होता है, इसको पढ़ना चाहिए। छत्तीसगढ़ी एक तो सीखने को मिलेगा, दूसरा ये सारी जानकारियाँ बाद में बुक में अपडेट होती हैं जिनको आपको यहाँ से पढ़ के इकट्ठा करना चाहिए। पढ़ते हैं आज़ादी के लड़ाई में अगुवाई करैया पहली महतारी राधाबाई हरे। वोकर जन्म 1875 में नागपुर के इतवारा पारा में होए रहिस। वो ह 9 बरस के उम्र में विधवा हो गए रहिस हे। वोकर दाई दादा भाई कोनो नहीं रहिस, तब पड़ोसी है वोकर सहारा बनिस। कायस्थ परिवार में जन्म ले के बाम्हन परिवार में पलिस बढ़िस, ठीक है। 1875 में इनका जन्म हुआ था। अगर आपको कहीं पे नहीं मिलता है तो इसको याद कर लीजिएगा।
आगे राधाबाई ह जिला में महिला मन के जागरण करिस। 22 अगस्त 1930 में रायपुर रेल स्टेशन में मंझनिया के बेरा में 500 लोग मन जुराए रहिन। देखो 22 अगस्त सन 1930 को रायपुर के रेल स्टेशन में दोपहर के समय में 500 लोगों को इन्होंने इकट्ठा किया। अकोला के सेनानी के स्वागत में वो मन आए रहिन। राधाबाई के अगुवाई में आंदोलनकारी मन जोरदार स्वागत करिन। पुलिस ह राधाबाई ला हटे बर कहिस तो वह अड़गे, कप्तान ह धक्का मारिस तो वह गिर गे। तब शंकर राव जी है ओला बचाइस। आपको पता होगा शंकर राव गनोदवाले जी के बारे में बात हो रही है। इसके बाद बछर 1932 में छत्तीसगढ़ के महिला मन एक ठा संघ बना के आंदोलन में कूद परिस। रायपुर जिला कांग्रेस युद्ध समिति में ओला डिक्टेटर बनाए गए रही से। आपको पता है 1932 में सविनय अवज्ञा आंदोलन के द्वितीय चरण में राधाबाई एकमात्र महिला डिक्टेटर थी। इसके बाद विदेशी जिनिस के बहिष्कार बर वह आगू आइस, तेकर सेती ओला छः महीना के सजा और तेईस रुपया के जुर्माना हो। कितने रुपए का जुर्माना हुआ अगर प्रीलिम्स में आ जाएगा तो आप आउट ऑफ सिलेबस है करके रोना धोना करेंगे, यहाँ से पढ़ा जाता है, ठीक है। इसके बाद वोकर नागपुर में नगर पालिका में दाई के नौकरी लगी, जहाँ महतारी मन के छेवारी कराए, ठीक है। तो इनका जो जॉब लगा था वो आ, रायपुर के नगर पालिका में लगा हुआ था और वहाँ पर ये दाई की का, दाई का काम करती थी, मतलब डिलीवरी कराने का, बच्चों के डिलीवरी कराने का काम करती थी। बाद में सन 1918 में रायपुर के नगर पालिका में दाई के काम करिस। वह अच्छा यहाँ फिर से रिपीट कर दिया गया है, वह छेवारी के काम ला बड़ा सुघर कराए, तेकर कारण डॉक्टर राधाबाई के उपाधि ओला दिए गए रही से, ठीक है। इसको आपको इस तरह के जो न्यूज़ है छत्तीसगढ़ी में दिए रहते हैं, पढ़ने की कोशिश करनी चाहिए। यहीं से ही बहुत सारे फैक्ट्स हो सकते हैं, हो सकता है पेपर में आ जाए, ठीक। आगे बढ़ते हैं, वही सारी चीज़ें राधाबाई के बारे में लिखी हुई है। तेरह जून सन 1932 को ये गिरफ्तार हुई थी, एकमात्र महिला डिक्टेटर थी। रायपुर नगर पालिका में 1918 में दाई का कार्य करती थी। त्याग एवं समर्पण भाव के कारण इन्हें डॉक्टर की उपाधि दी गई थी। महिला उत्थान, अस्पृश्यता निवारण और गांधी जी के आंदोलन में इन्होंने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। आगे बढ़ते हैं, इसके बाद आज का कोई करंट अफेयर बचता नहीं है। आपसे विनती है कि जब आप कोई भी इस तरह का करंट अफेयर देखते हैं तो तुरंत जा कर के उसके स्टैटिक को पढ़ा करिए। स्टैटिक अगर आप पढ़ पाएंगे तो आपको लिंक करना आ जाएगा, ठीक है। एक कल्चरल डिपार्टमेंट का इस वीडियो को देखते हुए इस वीडियो को समाप्त करते हैं। कल फिर मिलेंगे नए CURRENT AFFAIRS के साथ, नए CURRENT AFFAIRS को पढ़ने के तरीके के साथ। शुक्रिया।